तो आज मैं आपके सामने लेके आई हूँ corn cutlet sandwich की recipe, जिसे बनाना बहुत ही आसान है और ये खाने में उतना ही टेस्टी लगता है। तो मैंने यहाँ दो उबले हुए आलू यहाँ पे लिए हैं, दो से तीन। तो अब हम इसे अच्छे से मैश कर लेते हैं और अब हम यहाँ ऐड करेंगे कुछ सब्जियाँ जैसे कैप्सिकम, कैरेट और अनियन। ये मैंने एक एक लिया है और मैंने थोड़ा सा धनिया पत्ता लिया है। ये मैंने स्वीट corn लिया है वन हाफ़ कप के करीब। तो अब हम इसे भी ऐड कर देते हैं। अब जाएगा यहाँ पे ब्रेड क्रम्स, जो मैंने पहले से ब्रेड को मिक्सर ग्राइंडर में पीस के रखा था। अब जाएगा नमक स्वाद अनुसार, हल्दी हाफ टी स्पून के करीब, हाफ टी स्पून के करीब ब्लैक पेपर का पाउडर, हाफ टी स्पून के करीब गरम मसाला और हाफ टी स्पून के करीब चाट मसाला और यहाँ थोड़ा सा कश्मीरी रेड मिर्च, इससे काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है। और अब जाएगा अदरक कुछ टुकड़ों में और कुछ हरी मिर्ची। अब इन्हें हमें एकदम अच्छे से मिक्स कर लेना है, बहुत अच्छे से हमें एकदम मिक्स कर लेना है ताकि एकदम ये अच्छे से मिक्स हो जाए। और अब हम इसका सबसे पहले cutlet बनाएंगे। तो इस तरीके से आप इसके कोई कोई भी शेप दे सकते हैं, इस तरीके से आप शेप दे दो। और और अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे मैंने लिया है दो टीस्पून के करीब कॉर्नफ्लोर। अब इसे पानी में हम अच्छे से घोल लेते हैं, एकदम जन हल्का गाढ़ा होना चाहिए। और अब हम इसमें ये डिप करेंगे हल्का सा और रैप करके उठाने के बाद ये हम यहाँ पे मैंने सेवैया लिया है। आप या सेवैया या ब्रेड क्रम्ब दोनों में लेके ही इसे इसे रैप कर सकते हैं। तो मैंने देखिए यहाँ पे दूसरा मैंने यहाँ पे लिया है ब्रेड क्रम्स और इस तरीके से आप दोनों तरीके से सबसे रैप रैप कर दिए। और अब हम सारा इसी तरीके से हम रैप कर लेंगे। और यहाँ पे मैंने तावा ले लिया है, तावा को अच्छे से हम गर्म कर लेते हैं तेल लगा के। और चाहे तो आप इसे फ्राई भी कर सकते हैं, ऑयल में तल भी सकते हैं, बट हम यहाँ तावा में सेक रहे हैं सारे cutlets को। तो अब हम इस तरीके से दो, दोनों तरफ से सारे cutlets को हम यहाँ हमें यहाँ सेक लेना है और एकदम जब तक हम ये ब्राउन ना हो जाए। या आप इस ना इसे सावन के टाइम शाम के टाइम पे इसे बना सकते हैं। इसे खाने में और ज़्यादा टेस्टी लगता है। शाम को हमेशा लोगों को मन करता है कुछ चटपटा सा खाया जाए और अभी जो टाइम है हम वर्षा का, इस समय तो मन करते रहता है कि कुछ ना कुछ खाया जाए। ये काफ़ी हेल्दी भी है और आ, ना ज़्यादा फ्राइड भी नहीं है। तो ये cutlet तैयार हो गया। अब हम क्या करेंगे Sandwich. तो ब्रेड में मैंने यहाँ पे आ, धनिया का चटनी लगाया और cutlet डाल दिया। और अब cutlet डालने के बाद अब यहाँ पे प्याज, कैप्सिकम, प्याज, खीरा और टमाटर डाल दिया। यहाँ पे मैंने Sandwich मसाला मेरे पास था तो मैंने यहाँ ऐड कर दिया और दोनों दूसरे ब्रेड से ढक दिया। और Sandwich मसाला का recipe मैंने पहले ही डाल चुका है, आप वहाँ से ले सकते हैं। तो अब हम दोनों तरफ से ब्रेड में बटर लगा के इसे सेक देंगे। ये sandwich स्टैंड में ना Sandwich बनाने में काफ़ी और टेस्टी लगता है। आप इसी तरीके से Sandwich बनाइए और इस Sandwich का मज़ा लीजिए, आपको यकीन नहीं होगा, ये बहुत ही टेस्टी लगता है। corn cutlet sandwich, इसे बनाइए और खाइए। अगर आपको मेरी recipe अच्छी लगे तो मेरे चैनल को लाइक एंड Subscribe कर दीजिएगा। Thank.